हे गाइस welcome और welcome back to Knotty Stitches. आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी Trouser का एक बहुत ही प्यारा सा Design. इस Design को बनाने के लिए मैंने पेस्टिंग वाली बुकरम का इस्तेमाल किया है। तो सबसे पहले मैंने पेस्टिंग वाली बुकरम की एक पट्टी काटी और उसके ऊपर इस तरह से Cutwork वाला पैटर्न ड्रॉ करके काट लिया। अब इसे मैंने एक कपड़े के ऊपर चिपका लिया और एक और प्लेन कपड़े के ऊपर मैंने इसे रख के इस तरह से सिलाई लगा दी। बिल्कुल बारीक बखिए से जहाँ जहाँ पर बुकरम का Cutwork वाला पैटर्न है उसके बिल्कुल साथ साथ हमें सिलाई लगानी है। सिलाई पैटर्न के ऊपर नहीं आनी चाहिए और ना ही बहुत ज़्यादा दूर। बहुत ही केयरफुली बिल्कुल साथ साथ सिलाई लगाने के बाद मैंने इस तरह से एक्स्ट्रा कपड़े को काट दिया। हमें बीच में बहुत ज़्यादा मार्जिन नहीं छोड़ना है, बिल्कुल थोड़ा थोड़ा कपड़ा छोड़ के हमें इस तरह से इसे काट देना है। अब यहाँ पर हमें छोटे छोटे से नॉचेस लगाने हैं, ये देखिए। और ये कट्स लगाते हुए इस चीज़ का ध्यान रखना है कि सिलाई वाला धागा ना कटने पाए। अब इसको हमें इस तरह से सीधा कर देना है। आपको ये Cutwork वाला पैटर्न पेस्टिंग वाली बुकरम के ऊपर ही बनाना है। इससे बिल्कुल परफेक्ट Design बनता है और फिनिशिंग भी बहुत अच्छी आती है। फ्यूज़ पेपर पर उतनी अच्छी फिनिशिंग नहीं आती क्योंकि वो थोड़ा पतला होता है। अब सीधा करने के बाद यहाँ पर हमें एक सिलाई लगा लेनी है और अब हमें कपड़े को पीछे की तरफ फोल्ड करके इसके नीचे एक डबल एजिंग वाली जालीदार Lace की किनारी को दबाना है और अटैच कर देना है। इस तरह से मैंने इसको सिल दिया है। अब हमें Trouser के नीचे इसे उल्टा करके रखना है और इसकी किनारी पर सिलाई लगानी है इस तरह। अब हमें इसको सीधा करना है और यहाँ पर एक टॉप स्टिच लगाना है। अब हमें इसके ऊपर मिरर्स चिपकाने हैं। तो आप किसी भी शेप के मिरर्स या मोती यहाँ पर लगा सकते हैं। मैंने फैब्रिक ग्लू की मदद से यहाँ पर मिरर्स चिपकाए हैं। आप चाहे तो सुई की मदद से मोती भी यहाँ पर लगा सकते हैं। ये देखिए, इस तरह से मैंने यहाँ पर मिरर्स अच्छे से चिपका लिए और अब मैंने एक और वाइट कलर की Lace ली है और इस तरह से Lace की किनारी को यहाँ पर सिल दिया। अब हमें इसको इस तरीके से पलट देना है और जो सिलाई हमने Lace की किनारी सिलते हुए लगाई थी बिल्कुल उसके ऊपर हमें फिर से सिल देना है। अब हमें इसको सीधा कर देना है और यहाँ पर एक टॉप स्टिच लगाना है।
और इसके साथ ही Trouser का ये बहुत ही सुंदर सा Design बनकर तैयार हो गया है। तो गाइस, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब के बटन के साथ बेल आइकन को भी दबा लें ताकि आपको मेरे सभी वीडियोस के अपडेट सबसे पहले मिल सकें। तो guys, thank you so much for watching. Bye bye.